साथियों, जैसा कि आप लोगों का क्लास 11 से एनुअल एग्जाम यानी कि Class 11th का फाइनल एग्जाम 2024 में होने जा रहा है, तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्योंकि प्यारे साथियों, आप लोगों को पता होना चाहिए 21 मार्च से लेकर के 22 मार्च के बीच जो है ना आप लोगों का प्रैक्टिकल पेपर होने जा रहा है। प्रैक्टिकल यानी कि प्रायोगिक परीक्षा, यानी कि आपका जो फाइनल एग्जाम का पेपर है सारा का सारा समाप्त हो चुका है। तो अब जो है ना आपका प्रैक्टिकल का एग्जाम बचा है। तो अभी कैसे वीडियो बना मैं आपको बिल्कुल फिजिक्स यानी कि भौतिक शास्त्र का बिल्कुल ओरिजिनल पेपर जो प्रैक्टिकल का है वो लेकर के आ चुका हूँ। इसका मैं आपको आंसर भी बताऊंगा, साथ में क्वेश्चन पेपर भी दिखाऊंगा, ठीक है। और डाउनलोड कहां से करना है वो भी सिखाऊंगा, ठीक है। तो चलिए यहां पर देख लीजिएगा प्यारे बच्चों, आपका जो है ना विषय कोड प्रैक्टिकल में भी 117 रहेगा। और प्यारे बच्चों मैं बता दूं यह भी अनिवार्य होता है क्योंकि आपका एग्जाम 70 मार्क्स का ही हुआ है और तीस, तीस नंबर जो है ये आपका प्रैक्टिकल से ही मिलेगा। अगर आप लोग प्रैक्टिकल नहीं दोगे तो आपका नंबर जो है ना नहीं पूरा का पूरा मिलेगा, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए प्रश्न वगैरह भी आपको ध्यान रखना है, मैं पूरा का पूरा समझा देता हूँ ताकि आप लोग जाओगे प्रैक्टिकल का एग्जाम देना तो पूरा का पूरा सीधे बना करके आओगे। देखो आपको सबसे पहले बारह प्रश्न दिया जाएगा से जो है ना सेट ए में, ठीक है। उसके बाद दस प्रश्न आपको सेट बी में दिया जाएगा। अब देखो दोनों में से मात्र एक एक प्रश्न ही आपको बनाना होता है। सेट ए में भी आपको एक प्रश्न बनाना है, सेट बी में भी आपको एक एक प्रश्न बनाना है, यानी कि एक प्रश्न पंद्रह नंबर का होगा। तो प्यारे बच्चों देख लीजिएगा दो प्रश्न बनाना है, इसका मतलब कि सीधा का सीधा आपका तीस नंबर का यह प्रैक्टिकल हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका पैटर्न है। अब चलिए यहाँ पर देखिएगा तीस नंबर का एग्जाम है, मैंने पहले ही बता दिया, इसमें भी आपको तीन घंटा पंद्रह मिनट का टोटल टाइम दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर देखिए परीक्षा का निर्देश वगैरह भी दिया गया है। देखिए यहाँ पर सीधा बोला परीक्षार्थी यथासंभव अपने शब्दों में ही क्या करना है, उत्तर लिखना है। दूसरी में दाहिनी और जो है ना दाहिनी और हाशिए पर दिए हुए अंक को अंक पूर्णांक जो ना निर्दिष्ट करते हैं। आगे देखिएगा यहाँ पर जो है प्यारे बच्चों तीसरा पॉइंट में बोलता है इस प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए आपको पंद्रह मिनट अतिरिक्त समय भी मिलेगा। और देखिए खंड में यहाँ पर देखिए मैंने पहले ही समझा दिया था। देखिए बोला जा रहा है चौथा नंबर पॉइंट में कि खंड अ में वर्णित प्रयोग सूची से एक प्रयोग सिद्धांत को लिखते हुए निर्देशानुसार अवलोकन के आधार पर अंतिम परिमाण बताए। तो देखिए एक ही प्रश्न मतलब बनाना है, मतलब बारह प्रश्न दिया जाएगा, उसमें से एक ही प्रश्न आपको बनाना है, ये आप ध्यान रखिए, ठीक है। उसी प्रकार से आप यहाँ पर देखेंगे पांच नंबर में बोला जा रहा है कि खंड ब में वर्णित सूची में से कोई एक क्रियाकलाप का जो ना बनाए, मतलब कि कहने का अर्थ हुआ कि इसमें खंड जो है ना ब में आपको दिया जाएगा टोटल दस प्रश्न, इसमें से मात्र आपको एक ही प्रश्न बनाना है, ठीक है। तो दस में से एक बनाना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर सिंपल सा बोला है परीक्षा खंड अ और खंड ब का अलग अलग प्राप्तांक, यानी कि आपको क्या करना है प्राप्तांक अलग अलग, मैं बता दूंगा कैसे आपको आंसर लिखना है, ये प्रॉपर समझाऊंगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर देखिए सारा का सारा मार्क्स वगैरह भी यहाँ पर लिख दिया गया है। आप देखेंगे सबसे पहला प्रयोग आपका एक का जो है ये डायरेक्ट पंद्रह नंबर का है, ठीक है। डायरेक्ट मतलब इसमें कुछ ज़्यादा नहीं लिखना है, डायरेक्ट बना देना खंड और ए में जो मिलेगा। उसके बाद दूसरा आपका जो प्रैक्टिकल होगा खंड बी में, इसमें आपको पाँच पाँच नंबर करके इस प्रकार से, जैसे कि क्रियालाप का पाँच नंबर मिलेगा, रिकॉर्ड का पाँच नंबर मिलेगा, साथ में मौखिक परीक्षा का जो ना पाँच मार्क्स मिलेगा, इस प्रकार से है। तो चलिए मैं आपको सारा प्रश्न भी दिखाता हूँ, डाउनलोड कैसे करना है वो भी सिखाऊंगा, और आपका केमिस्ट्री का भी जो है ना पेपर कुछ ही देर में मैं लेकर के आ रहा हूँ। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस करके रखिए, ताकि हम लोग जैसे ही वीडियो डालेंगे आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन जाएगा, आप लोग आराम से देख पाएंगे, ठीक है।
चलिए यहाँ पर देखिए, सबसे पहले मैंने समझा दिया था पहले ये सारा चीज, फिर से एक बार समझा देता हूँ। देखिए खंड बुआ में आपको क्या दिया जाएगा प्यारे बच्चों, ध्यानपूर्वक समझना। खंड बुआ में आपसे सिंपल सा बोला है कि इसमें प्रयोग है, एक्सपेरिमेंट आपको करना है, ठीक है, किसी भी चीज पर प्रयोग करना है। तो देखो यहाँ पर सारा प्रश्न दिखाता हूँ और मैं किसका उत्तर बताऊंगा वो भी आपको जो ना बताने वाला। तो आप लोग देखिएगा, पहला नंबर जैसे क्वेश्चन बोला मिश्रण विधि, ठीक है ना, मिश्रण विधि द्वारा दिए गए ठोस की विशिष्ट ऊष्माधारिता ज्ञात करें। तो बिल्कुल मैं इसी का उत्तर बताऊंगा, जो पहला नंबर क्वेश्चन है इसी का मैं प्रॉपर आपको आंसर बता दूंगा। ये पंद्रह नंबर के लिए है, ठीक है, ध्यान रखिए। बट मैं आपको सारे प्रश्न दिखा देता हूँ, अगर आपसे अभी टाइम है आपके एग्जाम में, अगर आपसे हो पाए तो आप खुद से भी इसका आंसर निकाल करके ले जाना, ठीक है। देखो दो नंबर क्वेश्चन बोला, दिए गए तार के पदार्थ का यंग प्रत्या जो ना प्रत्यास्थ गुणांक वर्नियर विधि से या फिर सरल विधि से प्राप्त करें, ठीक है, ज्ञात करना है। दो तीन नंबर क्वेश्चन है, अनुनाद नली की सहायता से दो अनु जो ना अनुनाद स्थितियों को माप कर कमरे के ताप पर हवा में ध्वनि की चाल ज्ञात करें। आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर चार नंबर क्वेश्चन में आपसे बोला कोशिकीय उन्नयन नली विधि द्वारा जल का पृष्ठ तनाव ज्ञात करें। और आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर पांच बोला जो ना सल्फेरोमीटर द्वारा दिए गए गोलीय सतह की वक्रता त्रिज्या ज्ञात करना है। इसके आगे आप देखेंगे तो छह नंबर क्वेश्चन बोला जा रहा है, दिए गए गोलिया पिंड के सीमांत वेग को माप कर दिए गए श्यान द्रव का जो ना सयानता गुणांक ज्ञात करना है, ठीक है। तो बिल्कुल प्यारे बच्चों ओरिजिनल पेपर ही है, आपको पता ही होगा, मैंने आपका जो भी एग्जाम हुआ है सारा का सारा पेपर दिया था, सेम मिला था, तो ये आप बिल्कुल ओरिजिनल है, सेम आएगा, आप देख लेना। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सात बोला जा रहा है कि स्व, स्वर मापी की सहायता से दी गई आवृत्ति पर तार की लंबाई और तार की तनाव के बीच जो ना संबंध अध्ययन करें। आगे बढ़ते हैं, आप आगे देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर आठ बोला जा रहा है, प्रश्न बोला जा रहा है, स्क्रू गेज द्वारा दिए गए तार का व्यास तथा दी गई पत्ती की मोटाई जो ना मान निकाले। नौ नंबर क्वेश्चन है, किसी गर्म पिंड के तापमान तथा समय के बीच शीतलन वक्र खींचे तथा संबंध का अध्ययन करें, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे, दस नंबर क्वेश्चन बोला गया, दंड तुल, तुला की सहायता से दो अलग अलग वस्तुओं का जो ना द्रव्यमान ज्ञात करें। एंड आगे आप देखेंगे दस बारह नंबर ग्यारह नंबर क्वेश्चन बोला जा रहा है, बोला गया तरल दोलक की सहायता से एल और एल उसके बाद सिंगल बॉन्ड टी और एल मतलब माइनस भी कर सकते हो, यानी कि एल माइनस टी है। उसके बाद आपका और में क्या दिया गया, और में दिया गया एल माइनस टी का स्क्वायर। रेखांकित चित्र को बनाए, आपको चित्र भी बनाना है। और उसके बाद तत्पश्चात उपयुक्त ग्राफ का उपयोग करके सेकेंड दोलन की प्रभावी लंबाई ज्ञात करना है, ठीक है। इसके आगे आप देखेंगे तो बारह नंबर क्वेश्चन बोला जा रहा है, सर्दियों के जो ना सदिशों के समांतर चतुर्भुज नियम द्वारा दिए गए पिंड का भार आपको ज्ञात करना है। तो प्यारे बच्चों ये मैंने आपको टोटल जो है ना समझा दिया। अब इसका उत्तर भी मैं आपको मैंने पहले ही बोला, खंड आपका ये और सेशन ए है, इसमें मैं पहला नंबर क्वेश्चन का उत्तर बताऊंगा क्योंकि किसी एक क्वेश्चन का ही उत्तर बनाना इसमें अनिवार्य है, ठीक है। आप बस प्रश्न देख लो, जो भी आपसे बन पाए, लगे कि मैं आंसर प्रॉपर नहीं दे रहा तो आप बना लेना, ठीक है, बट मैं बिल्कुल सही आपको आंसर दूंगा। आप बना दोगे ना तो बिल्कुल पंद्रह नंबर का है तो पंद्रह में पंद्रह तो नहीं देगा, बट हाँ फिर भी आपको बारह नंबर से तेरह नंबर के बीच में आपको मिलेगा एक क्वेश्चन का, ठीक है। चलो यहाँ पर देख लेना, आपको खंड ब में यानी कि सेशन बी में क्रियालाप दिया गया यानी एक्टिविटीज दिया गया, एक्टिविटीज आपको पूरा का पूरा प्रॉपर बताना होता है, ठीक है, लिखना पड़ेगा आपको ज़्यादा, ठीक है। तो देखो पहला नंबर क्वेश्चन बोला मीटर पैमाने के द्वारा आघूर्ण सिद्धांत का उपयोग कर दिए गए पिंड का द्रव्यमान ज्ञात करना है। तो मैं पहले ही बोल दूं, पहला नंबर क्वेश्चन का ही इसमें भी मैं आपको उत्तर देने वाला हूं, ठीक है। इसके आगे बढ़ते हैं, आप आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर बारह बोला कि बोला जो ना प्यारे बच्चों आप देखना, अवस्था परिवर्तन के अवलोकन कर पिघले हुए मोम के लिए शीतलन वक्र बनाए। तो ये आपका दो नंबर क्वेश्चन है। आगे आप देखेंगे तीन नंबर क्वेश्चन है, किसी दी गई अल्प माप अल्पतम मांक जो ना अल्पतम मापांक के लिए एक पेपर स्केल तैयार करें। उदाहरण के लिए आप जीरो पॉइंट जो है ना थ्री सेंटीमीटर और उसके बाद आप जीरो पॉइंट फोर सेंटीमीटर ले सकते हैं, ठीक है, लंबाई चौड़ाई। इस प्रकार से आगे बढ़ते हैं। आगे आप देखेंगे चार नंबर क्वेश्चन है, एक क्षैतिज सतह पर लुढ़कते हुए रोलर के लिए एक सीमांत घर्षण बल का मान निकालें। एंड पांच नंबर क्वेश्चन है, पानी के जेट का परीक्षण जो ना परीक्षण कोण तथा परास यानी कि रेंज के बीच परिवर्तन का अध्ययन करें। तो ये आपका प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं, आप देखेंगे तो छह नंबर क्वेश्चन बोला गया, कोशिकीय उन्नयन का अवलोकन कर जल का पृष्ठ तनाव पर जो ना डिटर्जेंट का पर डिटर्जेंट के प्रभाव का अध्ययन आपको करना है, ठीक है। चलिए आगे आप देखेंगे, ये रहा सात नंबर क्वेश्चन, दुई धा, जो ना दुई धात्विक पट्टी पर ताप के प्रभाव का अवलोकन एवं व्याख्या करना है। आगे आठ नंबर क्वेश्चन है, किसी द्रव के ताप क्षय की दर को प्रभावित करने वाले कारकों का अध्ययन करें। एंड नौ नंबर क्वेश्चन है, दो अनंत जो ना दो अनंत तलों के बीच लुढ़कते गेंद के ऊर्जा संरक्षण अध्ययन करें, ठीक है, अध्ययन करना है आपको। आगे बढ़ते हैं, दस नंबर क्वेश्चन आपका बोला गया, बर्तन में रखे हुए द्रव को गर्म करने पर द्रव के स्थल के स्तर में परिवर्तन को देखें एवं अवलोकनों की व्याख्या करना है। तो प्यारे बच्चों इसमें भी मैंने पहले ही आपको बताया, इसमें मैं आपको पहला नंबर क्वेश्चन जो है इसका आंसर बताऊंगा। इसमें आपको तीन स्टेप में नंबर मिलेगा, पहला स्टेप में आपको पाँच नंबर, सेकेंड स्टेप में भी आपको पाँच नंबर मिलेगा और थर्ड स्टेप में भी आपको जो ना पाँच नंबर, यानी कि प्रॉपर इसका भी पंद्रह नंबर आपको मिलेगा, ठीक है। तो चलो इसका उत्तर मैं आपको इसी वीडियो में बता देता हूँ, डाउनलोड कैसे करना है वो भी सिखाऊंगा, अगर आपसे संभव हो पाए तो वीडियो को रोक रोक करके आप लिखते चलना, ठीक है। चलो यहाँ पर देखना आप, सबसे पहले ना मैं आपको दिखा दूं, सबसे पहले सेशन ए में आपका प्रयोग यानी एक्सपेरिमेंट का है, ठीक है। तो देखो क्वेश्चन भी मैं लिख दिया, मिश्रण विधि द्वारा दिए गए ठोस की विशिष्ट ऊष्मा धारिता ज्ञात करना है ना। चलिए आंसर में लिख जाऊं जैसे लिखा है प्यारे बच्चों, ये क्वेश्चन ना लिखना आप, यहाँ पर नंबर वन और आंसर इस टाइप से लिख देना, पूरा का पूरा नंबर आपको प्रॉपर मिलेगा, ठीक है। देखो लिखना है, सिद्धांत ठोस को गर्म करके कैलोरी मापी के लिए जो है ना कैलोरी मापी के लिए किए गए ठंडे पानी में डालते हैं, जिससे ठोस द्वारा कैलोरी मापी तथा पानी को ऊष्मा दी जाती है। यदि इस प्रक्रिया में वातावरण में ऊष्मा ह्रास तथा संपर्क में आने वाले पदार्थों में कोई रासायनिक क्रिया ना हो तो कर, जो ना कैलोरी मिट्टी के सिद्धांत से आपको बढ़ना है इस प्रकार से। तो यहाँ पर हम लोग कैरोली मिट्टी के सिद्धांत से लिखेंगे, क्या लिखेंगे, ठोस द्वारा दी गई उष्मा बराबर में लिखना आपको, बराबर में कैरोली मापी तथा पानी द्वारा दी गई उष्मा, ठीक है। अब आपको ये पहला पॉइंट है प्यारे बच्चों, यहाँ पर देखो मैं पॉइंट लिखना भूल गया था, ये आपको पहला पॉइंट इस प्रकार से लिखना है, ठीक है। और देखो यहाँ से सेकंड पॉइंट हो रहा है, आपको ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। चलो आगे देखो, आपको परीक्षण में लिखना है, परीक्षण बराबर में लिखना है ठोस का द्रव्यमान बराबर में एम ग्राम। उसके बाद देखो कैलोरी मापी प्लस लिखना है, कैलोरी मापी प्लस विलोडक का द्रव्यमान, उसके बाद बराबर में लिखना है एम वन ग्राम, ठीक है। उसके बाद देखो कैलोरी मापी प्लस में लिखना है आपको विदोलक, प्लस में लिखना है आपको मापी का पानी का द्रव्यमान और बराबर में लिखना है एम टू ग्राम, इस प्रकार से, ठीक है। चलो आगे लिख देना आपको, आगे लिखना है कि पानी का प्रारंभिक ताप बराबर लिखना है T minus one degree Celsius and लिखना है ठोस का द्रव ताप, ये लिखना है टी टू या ना सेल्सियस, ठीक है। और मिश्रण का ताप लिखना है टी थ्री, इसका डिग्री में सेल्सियस आपको लिख देना है। इस प्रकार से सारा का सारा लिखा गया है, जैसे जैसे सेम उतार लेना आप लोग, ठीक है। चलो आगे देखना, यहाँ पर तीसरा पॉइंट में आपको लिखना है, पॉइंट में लिखना है कि गणना, गणना में क्या लिखना है, कैरोली मापी की विशिष्ट ऊष्मा बराबर एस वन ज्ञात है तथा माना कि ठोस की विशिष्ट ऊष्मा एस है, तब पानी का द्रव्यमान जो होगा बराबर में एम टू और लिखना है एम टू माइनस में एम वन ग्राम, इस प्रकार से आपको लिख देना है। आगे बढ़ेंगे तो आगे आप देखेंगे तो पानी में पा, पानी के ताप में वृद्धि बराबर में टी थ्री माइनस में टी वन, इसका डिग्री सेल्सियस में आपको कर देना है। इसके आगे लिखिएगा तो ठोस के ताप में कमी बराबर लिख देना है T two minus T three का सेल्सियस। आगे लिखना है पानी द्वारा दी जो है ना ली गई उष्मा, इसमें लिखना है M two minus M one का और इंटू में लिखना है टी थ्री माइनस में टी वन टी वन, इस प्रकार से आपको लिख देना है, फॉर्मूला आपका हो जाएगा ये, ठीक है। ए स्क्वायर, ये फॉर्मूला जो बनेगा ये आपका ए स्क्वायर का माइनस में जो है ना बी स्क्वायर का फॉर्मूला भी आपका बन जाएगा, ठीक है। आगे यही प्रकार से यहाँ पर सोल्यूशन किया गया, कैरोली मापी द्वारा ली गई ऊर्जा ये आपका बराबर में होगा एम वन एस टू और ब्रैकेट में होगा आपका टी थ्री और माइनस में टी वन। आगे देखिए ठोस द्वारा दी गई उष्मा लिखना है एम एस और छोटे ब्रैकेट में लिखना है इंटू में करके टी वन माइनस में टी थ्री, ठीक है, इतना लिखना है। इसके आगे बढ़ोगे प्यारे बच्चों तो लिखना है, अब मिश्रण के नियम से लिखना है आपको, यहाँ पर डैश हाईलाइट भी करते जाना, ठीक है। एम एस लिखना है छोटे ब्रैकेट में टी टू माइनस में टी थ्री बराबर लिख देना आपको, बराबर करके लिखना है यहाँ पर आपको कि M one M two minus में एम वन, फिर इंटू में करके आपको ब्रैकेट में देना है टी थ्री माइनस में टी वन, फिर आपको प्लस देना है एम वन एम एस जो है ना एम वन और एस वन और इंटू में आपको देना है टी थ्री माइनस में टी वन। अब देखो फॉर्मूला आपका प्रॉपर ये बन जाएगा, तो फॉर्मूला लिखना है एस बराबर लिखना है, ठीक है, एस बराबर लिखना है एम टू माइनस में एम वन प्लस में एम वन और एस इंटू में एस टू एस वन, ठीक है, और फिर इंटू में लेकर के आपको लिखना है यानी कि गुना में टी थ्री माइनस में टी वन, फिर आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बटे करना है, लिख देना है एम और टी का टी टू माइनस में टी वन, इस प्रकार से। एंड इतना लिखने के बाद जस्ट आप बराबर में के यानी कि कैरोली ग्राम डिग्री सेल्सियस में आपको इस प्रकार से प्रॉपर लिख देना है। आगे बढ़ते हैं, आगे समझिए तीसरा पॉइंट लिखना है गणना। गणना में क्या लिखना है, कैरोली विशिष्ट, ये तो मैंने अभी बताया था ना प्यारे बच्चों, एक सेकंड लिखना तो ये तो मैंने लगता है बताया था, फिर भी यहाँ पर देखो, ये तो मैंने अभी बताया था ना, ये वही है, यहाँ नहीं लिखना है, इसके आगे आप हमें बढ़ना है। अब ये खत्म हो चुका है, ठीक है। ये पहला नंबर क्वेश्चन का उत्तर था, ये पंद्रह नंबर के लिए था, ध्यान रखिएगा प्यारे। ये जो था पंद्रह नंबर के लिए आपका था, प्रॉपर आप लिख लो, अगर खुद से निकाल पाओ तो निकाल लेना, बट मुझे पता है आप लोगों ने इलेवंथ पढ़ा नहीं है तो आप नहीं निकाल पाओगे, तो मैं Download करने के लिए सिखा दूंगा। यहाँ से अगर लिख पा रहे हो तो अच्छी बात है, लिख लो, ठीक है। और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना। आप लोगों का क्लास ट्वेल्थ का बैच स्टार्ट हो चुका है, जो कि डेली रात में आठ बजे चलता है। अगर आप लोग जुड़ना चाहते हैं तो उसके लिए मैं आगे आपको बताऊंगा, जहां से आंसर Download करने के लिए बताऊंगा, वहां पर व्हाट्सएप ग्रुप, Telegram ग्रुप दोनों का लिंक रहेगा, मैं आपको बता दूंगा, वहां से ज्वाइन कर लेना। और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन कॉल पे प्रेस कर लो, ताकि हम लोग जैसे ही क्लास कराएंगे आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन जाएगा, आप लोग आराम से जुड़ोगे, ठीक है। चलो अब आपको क्या लिखना है, आप देखना, आपको सबसे पहले सेशन बी में लिखना है क्रियाकलाप, यानी कि एक्टिविटी एक्टिविटीज लिखना है आपको। इसके बारे में क्वेश्चन देखो, पहला नंबर आपका दिया गया है, मीटर पैमाने द्वारा आघूर्ण सिद्धांत का उपयोग कर दिए गए पिंड का द्रव्यमान ज्ञात करें। तो प्रॉपर आंसर इस प्रकार से लिखना। अब लिखना कैसे है तो मैं बता दूं, ठीक है। देखो आपको यहां से लिखना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है, मैं प्रॉपर बता देता हूं। यहां पर आपको लिखना है इस प्रकार से नंबर वन और आंसर इस प्रकार से लिख करके ये पूरा का पूरा लिखना है। और देखो आपको नंबर अगर अच्छा चाहिए तो यहाँ पर ना इसको हाईलाइट कर देना, जैसे कि यहाँ उद्देश्य लिखा है ना, इसको इस प्रकार से हाईलाइट कर देना, ठीक है, डैश देना। अब लिखना है आपको कि क्षणों के सिद्धांत द्वारा मीटर स्केल का उपयोग करके किसी दिए गए पिंड का द्रव्यमान निर्धारित करना। इसके आगे आपको लिखना है उपकरण, क्या लिखना है प्यारे बच्चों, उपकरण लिखना है। एक मीटर स्केल चूंकि तेज धारा वाली चौड़ी भारी कील चूंकि एक वजन बॉक्स चूंकि अज्ञात द्रव्यमान एक अज्ञात द्रव्यमान का एक पिंड। तो इस प्रकार से इसका लिखना है। आगे आप बढ़ेंगे तो सिद्धांत में लिखना आपको, यदि m और जो है ना ये m और s इस प्रकार से m और s शरीर का द्रव्यमान और उपयोग किए गए वजन, उसके बाद देखिएगा उपयोग किए गए वजन का द्रव्यमान और वन और टू पे जो ना वेज से उनके लूप जो ना लूप की दूरी है, फिर शक्ति यानी कि द्रव्यमान भुजा ए वन और भुजा भार भुजा हो जाएगा ए टू, ए टू इस प्रकार से, ठीक है, इतना लिख देना। इसके आगे लिखिएगा, इसके आगे लिखना है क्षणों के सिद्धांत में एम जी ए वन बराबर में एम जी ए टू इस प्रकार से लिख देना है। इसके बाद या में भी लिख सकते हो, एम बराबर लिख सकते हो एम ए वन बटे में ए टू ए वन इस प्रकार से, जिसकी गणना की जा सकती है। और उसके बाद आपको अलग अलग से फिर से लिखना है क्या, इसको हाईलाइट करके लिखना है प्यारे बच्चों, मैं भूल गया था, यहाँ पर लिखना है दो अलग अलग विधि विधियाँ, ठीक है। और पहला पॉइंट में आपको लिखना है, पहला पॉइंट में लिखना है ए जो ना हाथ की लंबाई निश्चित और समान, चूंकि वजन समायोज्य। उसके बाद धागे के लूपों के लूपों को समान लंबाई की दोनों भुजाओं वाली स्थिति में लटकाया जाता है। पेपर पेन में वजन तब तक समायोजित किया जाता है जब तक एक मीटर स्क्वायर क्षैतिज ना हो जाए। तो चित्र के अकॉर्डिंग भी लिख सकते हो, बट मैं चित्र नहीं बनाया हूं, आप छोड़ देना। चित्र नहीं भी दोगे तो मैंने पहले ही बोला है पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है, तो इसमें से मैंने क्या बोला, कम से कम बारह नंबर से लेकर के तेरह नंबर तक मिलेगा, क्योंकि मैं डायग्राम इस क्वेश्चन में नहीं बनाया हूँ। पहला में तो डायग्राम बनाना ही नहीं था, इसमें थोड़ा सा डायग्राम देना था, बट छोड़ दिया तो इसलिए एक दो नंबर तो काटेगा ही काटेगा, ठीक है। अब देखो इस स्थिति में ए वन बराबर में ए टू बराबर में ए वन लिखना है, उसके बाद इसीलिए एम जी ए वन बराबर में लिखना है एम जी ए टू, इतना लिख लीजिए। इसके आगे बढ़िए, इसके आगे लिखना आपको सिंपल सा, यहाँ पर देखना यदि छोटी एम बराबर स्मॉल एम बराबर कैपिटल एम, ठीक है। उसके बाद लिखना आपको एक भौतिक संतुलन इस विधि का उपयोग करता है। दूसरा पॉइंट आप लिखना है द्रव्यमान और शक्ति भुज भुजा स्थिति, चूंकि भार भुजा समायोज्य द्रव्यमान को एक निश्चित दूरी जैसे कि वन पर लटकाया जाता है, ठीक है। इसके आगे लिखना आपको प्यारे बच्चों पावर आर्म की लंबाई का को वेट लूप ट्रेंड जो ना ट्रेंड को तब तक अंदर और बाहर घुमाया समायोजित किया जाता है जब जो ना जब तक कि मीटर स्केल यानी क्षैतिज ना हो जाए। यानी चित्र भी आपको देना था बट चित्र आप छोड़ दो, मैंने पहले ही बोला। देखो यहाँ पर होगा इस स्थिति में ए वन बराबर में हो जाएगा ए ए चूंकि में ए टू बराबर में ए कैपिटल, ठीक है। इस प्रकार से मतलब इस प्रकार से लिखना है, इतना इतना ये अलग अलग आपका पॉइंट है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आपका होगा इसलिए एम जी ए वन और बराबर में लिखना है capital M G A two और चूंकि लिखना है एम जी ए चूंकि ई बराबर लिख देना है capital M G capital A या फिर एम बराबर capital A M capital A बटे में आपका ए, इस प्रकार से लिख देना है। आगे देखो यहाँ पर आपको लिखना है आर एक में, क्या लिखना है प्यारे बच्चों, आर एक में लिखना है, लिखना है एक मीटर स्केल का उपयोग कर क्षण के सिद्धांत द्वारा किसी दिए गए पिंड का द्रव्यमान निर्धारित करना, ठीक है। यहाँ पर पॉइंट वन भी लिख देना। उसके बाद है दूसरा में कि यहाँ पर लिखना जो ना एक मीटर स्केल का उपयोग करके क्षणों के सिद्धांत द्वारा किसी दिए गए पिंड का द्रव्यमान निर्धारित करना, ये आपको पॉइंट टू लिख देना है। इसके आगे आपको लिखना है प्रयोग प्रक्रिया, प्रक्रिया में लिखना है पहली विधि, ठीक है, लिखना है पहली विधि, लिखना है मीटर स्केल को 50 सेंटीमीटर के निशान पे चौड़े भारी पच्चल के तेज किनारे की सहारा देकर क्षैतिज रूप से व्यवस्थित करें, ठीक है। तो इस प्रकार से लिखिए। आगे दूसरा लिखना है प्यारे बच्चों, दूसरा पॉइंट में लिखना है वेज के बाईं और एक निश्चित निशान पर एक लूप धागे द्वारा अज्ञात द्रव्यमान के किसी जो ना कि द्रव्यमान के शरीर को निलंबित कर दिया गया है। उसके बाद तीसरा पॉइंट लिखना है कि वेज के दाईं ओर समान दूरी पर निलंबित पेपर पेन जिसमें कुछ वजन है, इस प्रकार से लिखना आपको। आप जो है ना चौथा पॉइंट में, क्योंकि मैंने बोला ये जो क्वेश्चन है आपका सेशन बी, इसमें आपको लिखना है, पूरा का पूरा बताना है, जो कि आपको लिख करके ही बता सकते हो ना, तो इसी प्रकार से नंबर मिलेगा। चलो आगे देखो, चौथा पॉइंट, पेपर पेन में वजन को तब तक समायोजित करें जब तक मीटर स्केल क्षैतिज ना हो जाए। पांचवा पॉइंट लिखना है पेन को बाटों में द्रव्यमान नोट करें। तो छठा पॉइंट लिखना है आपको, छठा पॉइंट में आप देखेंगे तो इसमें लिखा गया लंबाई समान रखते हुए समान चरणों में भुजाओं की लंबाई बढ़ाते बढ़ाते हुए चरण टू से चरण पाँच को पाँच को तीन बार दोहराना है आपको। उसके बाद सातवां पॉइंट लिखना है निम्नलिखित तालिका में दिए गए अवलोकनों को रिकॉर्ड करें, ठीक है। अब चलो रिकॉर्ड भी करना है ना, अब देखो यहाँ पर रिकॉर्ड क्या क्या गया, तो अवलोकन और गणना में देखो किसी दिए गए पिंड का द्रव्यमान मीटर स्केल के सिद्धांत के क्षण का थ्री, देखिएगा यहाँ पर जो क्षण है ना, क्षण थ्री दिया गया, क्षण थ्री का उपयोग करके निर्धारित करना, ठीक है। इसके आगे आप देखेंगे तो देखिए जो ना परिणाम लिखना है। परिणाम में पिंड का अज्ञात द्रव्यमान एम बराबर आपका डैश डैश जी हो जाएगा, यानी कि गर्म होगा, ग्राम होगा, ठीक है। इसके आगे देखो वैकल्पिक मैंने बोला था, वैकल्पिक का मतलब होता है ऑब्जेक्टिव टाइप का प्रश्न, ठीक है। तो वैकल्पिक में ही लिखना है। देखो लिखना है वैकल्पिक विधि, लिखना है दूसरी विधि। अभी मैंने वैकल्पिक वन विधि, पहली विधि को मैंने सारा बताया था, पहला विधि था, ये दूसरी विधि है। इसमें आपको लिखना है वन चूंकि टू पहली विधि के चरण वन और टू। उसके बाद लिखना है तीसरी में कि पेपर पेन के जो ना पेपर पेन को वेज के दाईं ओर ज्ञात वजन के साथ लटकाएं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे आप देख लीजिएगा चौथा पॉइंट में लिखना है आपको, लिखना है पेपर पेन की दूरी को तब तक समायोजित करें जब तक मीटर जो ना स्केल ना हो जाए। उसके बाद पांचवा पॉइंट लिखना है, पॉइंट आपको लिखना है प्यारे बच्चों सही से, ठीक है, तभी नंबर मिलेगा। ठीक है, पेन पेपर पेन की स्थिति और वजन भुजा की लंबाई नोट करें। छठा पॉइंट लिखना है आपको कि जो ना वजन के द्रव्यमान को समान मात्रा में बढ़ाकर चरण टू से पाँच के को तीन बार दोहराएं। और आगे आपको सातवां पॉइंट लिखना है कि परीक्षणों को नीचे दी गई तालिका के अनुसार रिकॉर्ड करें। तो इस प्रकार से ये आपका प्रॉपर होगा। इसके आगे बढ़ते हैं तो आपको लिखना है अवलोकन और गणना, ठीक है। तो ये क्या, ये तो मैंने बता दिया प्यारे बच्चों, ये मैंने बता ही दिया था, इसको नहीं लिखना है, इसको मैंने शायद बताया था क्या, एक सेकेंड प्यारे बच्चों देख लेते हैं अवलोकन गणना, ठीक है ना, इसको देख लेते हैं क्या मैंने बताया था, एक सेकेंड देखना, अवलोकन गणना नहीं, ये नहीं बताया था, मतलब आ, हम तो अवलोकन टू में ना आ गए हैं, ये वैकल्पिक विधि दूसरी में ना, तो इस प्रकार से है, ये वैकल्पिक विधि दो का है, ठीक है। देखो लिखना अवलोकन और गणना, एक मीटर स्केल का उपयोग करके क्षणों के सिद्धांत द्वारा किसी दिए गए पिंड का द्रव्यमान निर्धारित करें, ये आपका पांचवा चौथा हो जाएगा। इसके बाद आप, आपको सेम वही लिखना है, परिणाम परिमाण नाम परिमाण में लिखना है कि पिंड का अज्ञात द्रव्यमान है, छोटी एम बराबर लिखना है आपको, यानी कि स्मॉल एम बराबर लिखना है दस दस ग्राम। और अब आपको सावधानियां भी इसमें लिखनी है, ठीक है। देखिए सावधानियां क्या होगी, पहली में लिखना है कील चौड़ी और और तेज धारा वाली, तेज धार वाली जो ना होनी चाहिए। दूसरी पॉइंट लिखना है मीटर स्केल का एक समान जन वितरण होना चाहिए। इसके आगे आप देखेंगे तो लिखना है तीसरा पॉइंट में लिखना है कि लूप के लिए उपयोग किए जाने वाले धागे पतले, हल्के और मजबूत होने चाहिए। इसमें आपको थोड़ा लंबा लिखना है, आपको देखा आपने देखा ही होगा पांच स्टेप में, तीन स्टेप में नंबर आपको मिल रहा है ना, तीन स्टेप में, तो आपको थोड़ा लंबा लिखना ही पड़ेगा क्योंकि प्रैक्टिकल है तभी आपको पंद्रह नंबर मिल सकता है, ठीक है। ऐसे आप चाहोगे तो नहीं मिलेगा। देखो लिखना आपको त्रुटि के स्रोत, ठीक है, लिख देना है पहला पॉइंट कि कील तेज नहीं हो सकती। दूसरा पॉइंट मीटर स्केल को दोषपूर्ण और जो ना असंकलन हो सकता है। तीसरा पॉइंट लूप के लिए उपयोग किए जाने वाले धागे मोटे और भारी हो सकते हैं। तो इस प्रकार से लिखना है, बस हो गया, ये आपका टोटल कंप्लीट हो गया प्यारे बच्चों। आपका मैंने सेशन जो बी ए था ये भी प्लस में सेशन बी, ये पंद्रह पंद्रह नंबर का था, प्रॉपर मैंने बता दिया। अगर आपने यहाँ से आंसर लिख लिया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो प्यारे बच्चों नहीं तो चलिए मैं आपको डाउनलोड कैसे करना है वो फटाफट से सिखा दूंगा। और बता दूं केमिस्ट्री का जो आपका प्रैक्टिकल का पेपर है वो भी लेकर के आऊँगा, ठीक है ना, वीडियो कुछ ही देर में आ जाएगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और चलिए फटाफट से कैसे डाउनलोड करना है वो भी सीखते हैं।
तो प्यारे बच्चों, इसके लिए ना आप अपने फ़ोन में Google को ओपन करिए, सर्च बार का आइकन देखने को मिलता है, इस पर क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद अभी आप लोग जिस चैनल पे वीडियो देख रहे हो, चैनल का नाम है Mithun Study Centre, यही आपको सर्च कर लेना। आपको वैसे पता ही होगा, जिन बच्चों को नहीं पता है वो लोग क्या करेंगे, सर्च कर लेंगे। और प्रॉपर देखिए आपके सामने Mithun Study Centre का ऑफिशियल वेबसाइट आपको देखने को मिलेगा। मैं आपको एक बार जूम करके दिखा दूं तो ये रहा, ये आप देख सकते हो, इसी पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही क्लिक करोगे इस प्रकार से इंटरफेस ओपन होगा, ठीक है। आप चाहो तो ये लेटेस्ट अपडेट एक बार रिफ्रेश कर लेना प्यारे बच्चों, इस प्रकार से रिफ्रेश कर लोगे ना तो प्रॉपर ये आ जाएगा। देखना आपको लेटेस्ट अपडेट में भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। लेटेस्ट अपडेट में Bihar board class eleventh physics practical annual final exam question paper 2024, तो यहाँ से भी ले सकते हो। अगर आपका यहाँ पर ना मिले तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आपको नीचे आना है, Class 11 का एक सेशन देखने को मिलता है, ठीक है। देखो Class 11 का सेशन यहाँ पर मिल गया, ये है ना, इसमें देखो लिखा मिलेगा फर्स्ट में, आप फर्स्ट में देखोगे ना तो लिखा मिलेगा Bihar board class eleven physics practical examination, तो इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे क्लिक करोगे इस प्रकार से इंटरफेस ओपन होगा, ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बिल्कुल आराम से आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आना है। और मैंने व्हाट्सएप ग्रुप Telegram ग्रुप के बारे में बताया प्यारे बच्चों, आप इसको ना वीडियो को रोक करके एक बार ज्वाइन ही कर लो, क्योंकि इसी में आपको क्लास वगैरह का जो भी लाइव होगा लिंक मिलेगा, नोट्स वगैरह भी आपको प्रॉपर इसी में मिलेगा, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। इसके आगे जस्ट आओगे तो यहाँ पर देखना, इसके जस्ट नीचे आओगे तो नीचे देखो लिखा हुआ मिलेगा नीचे कक्षा ग्यारहवीं, नीचे कक्षा ग्यारहवीं भौतिक सब्जेक्टिव का सौ परसेंट आंसर दिया गया ना, यानी कि Physics Practical एग्जाम का आंसर की यहाँ पर है नीचे। देखो मैं सारा जो आंसर बताया हूँ सारा का सारा मैं यहाँ पर अपलोड कर दिया हूँ। आकर के आप अच्छी तरीके से यहाँ से चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लेकर के लिख सकते हो, या फिर आराम से आप पीडीएफ में भी कन्वर्ट करके लिख सकते हो, ठीक है। तो चलिए, और आपका कोई भी एग्जाम बचा हुआ हो तो नीचे यहाँ पर देखो कक्षा ग्यारहवीं के लिए यहाँ पर और पेपर लिंक है, आप यहाँ से आकर के डाउनलोड कर लेना जो भी बचा हो। तो चलिए मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय प्यारे बच्चों।